हेलो दोस्तों, ragpedia पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग नया टॉपिक, नया चैप्टर analogy स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए हर एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। चलिए इसमें देखिए, इसमें बारी बारी से पहले टाइप देख लेते हैं, कैसे कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं। देखिए समरूप शब्द ज्ञात करना, देखिए इन सब का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये सब बस ऐसे ही मैंने बुक से ले लिया है आपके समझने के लिए। आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, लेकिन इन सब चीज़ों का कोई मतलब है नहीं। देखिए इसमें मतलब सिर्फ आपको जो समझना है वो इतना ही समझना है। देखिए इसमें कोई भी दो डेटा दिया हुआ रहता है, जैसे कि मान लीजिए दिल्ली दिया हुआ है, ठीक है, अब बगल में लिखा हुआ है भारत। उसी तरह आपसे पूछा जाएगा और यहाँ पर पेरिस लिख दिया जाएगा, तो आपसे पूछा जाएगा कि यहाँ पे वाट दे दिया जाएगा। तो इसमें आपका थोड़ा सा नॉलेज टेस्ट भी होता है, यहाँ पे थोड़ी सी आपको नॉलेज होनी चाहिए कि जैसे दिल्ली क्या है, भारत की राजधानी है, तो पेरिस किसकी राजधानी है, फ्रांस की राजधानी है। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्रांस हो जाएगा। बस इसी तरह का रिलेशन क्वेश्चन में हर जगह पे आपको दिया रहेगा, आपको सिर्फ संबंध खोजना रहेगा क्वेश्चन में, ठीक है। कुल मिला के सिर्फ आपको यही समझना है, यही एक टाइप है इसको, इसी एक टाइप को अलग-अलग तरीके से बुक में दिया हुआ रहता है, ठीक है। हालांकि मैंने अलग-अलग टाइप से क्वेश्चन लिया हुआ है, लेकिन आपको समझना सिर्फ इतना ही है, इसके अलावा आपको इसमें कुछ भी नहीं समझना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला एग्जाम्पल है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए, ठीक है। यूपी पुलिस कांस्टेबल 2018 का क्वेश्चन है। चिकित्सक, रोगी, वकील, वार्ड। देखिए चिकित्सक और रोगी में कैसा संबंध है, ठीक है। चिकित्सक क्या करता है, रोगी के जो बीमारी होता है उसके उसका इलाज करता है, ठीक है। तो वकील क्या करता है, न्यायाधीश से वकील को कोई लेना देना नहीं है, न्यायालय से कोई लेना देना नहीं, बैरिस्टर से कोई लेना देना नहीं। अभियोक्ता, देखिए वकील क्या करेगा, अभियोक्ता के जो केस होता है उसकी पैरवी करता है, ठीक है। जिस तरह चिकित्सक रोगी का इलाज करता है, उसी तरह वकील क्या करता है, अभियोक्ता की केस की पैरवी करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा हमारा सी हो जाएगा, अभियोक्ता। चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> देखिए नेक्स्ट है हमारा, पहले ही बता दिया मैंने आपको, टाइप पे आपको दिमाग नहीं लगाना है, सारा का मतलब एक ही होता है, आपको सिर्फ संबंधित शब्द या शब्द युग्म चुनना रहेगा, ठीक है। बादल बारिश, देखिए बादल और बारिश में क्या संबंध है, बादल से बारिश होता है, तो उसी तरह देख लेते हैं, फूल से गंध, पर्वत से पहाड़, देखिए पर्वत पहाड़ तो नहीं होगा, ठीक है, पर्वत से पहाड़ नहीं निकलता है, ठीक है। आदमी काम करता है, आदमी से काम नहीं निकलता, इस तरह बादल से बारिश निकलता है, ठीक है। उसी तरह देखिए आप सूर्य और प्रकाश, ये एकदम एग्जैक्ट आंसर सही लग रहा है, ठीक है। सूर्य से उसी तरह प्रकाश निकलता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा हमारा सूर्य से प्रकाश। देखिए फूल, फूल से भी गंध, तो सुगंध होगा, गंध नहीं होगा, ठीक है। गंध और सुगंध में अंतर होता है, ठीक है। तो फूल से क्या होता है, सुगंध आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा सबसे सही आंसर है वो होगा हमारा सूर्य से प्रकाश निकलता है, जिस तरह बादल से बारिश होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कौन वैसा ही है जैसा भूकंप, चक्रवात, ज्वालामुखी और विस्फोट, ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट। देखिए वैश्विक उष्मा, बाढ़, दुर्घटनाएं, परमाणु विस्फोट, ये सभी तबाही लाती है। परमाणु विस्फोट भी भारी तबाही लाती है, तेल रिसाव भी तबाही लाती है, ठीक है, ये सारा तबाही लाती है यहाँ पे। लेकिन हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है भूकंप, चक्रवात, ज्वालामुखी, ये किसी आदमी के द्वारा नहीं लाया जाता, अर्थात ये सभी प्राकृतिक नेचुरल डिजास्टर है, ठीक है, प्राकृतिक आपदा है ये सभी। और जब ये सभी प्राकृतिक आपदा हैं तो हमें जो ऑप्शन है, ऑप्शन में भी हमें चुनना है जो प्राकृतिक आपदा हो। वैश्विक उपसा उष्मा प्राकृतिक आपदा नहीं है, ये इंसानों द्वारा होता है, दुर्घटना इंसानों द्वारा होता है, परमाणु विस्फोट इंसान द्वारा किया जाता है, तेल रिसाव भी इंसान द्वारा होता है, बाढ़ लेकिन क्या होता है, ये प्राकृतिक घटना है, ये प्राकृतिक डिजास्टर है, ठीक है, आपदा है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा हमारा बाढ़ हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्या है, नीचे तीन शब्द दिए गए हैं जिसमें कुछ सामान्य विशेषता है। इन शब्दों के नीचे उत्तर विकल्प दिए गए जिनमें किसी एक में भी वही विशेषता है जो सही विकल्प को चुनिए, ठीक है। देखिए सांप है, छिपकली है, मगरमच्छ है। देखिए इन तीनों में कोई एक ऐसा विशेषता है यहाँ पे इस चारों ऑप्शन में जो कि इन तीनों में होना चाहिए। देखिए सांप, छिपकली, मगरमच्छ हिरन होता है क्या? हिरन से तो कोई लेना देना ही नहीं है। सांप, छिपकली, मगरमच्छ, ठीक है, सर्वाहारी, भेज खाता है क्या ये सब? <laughs> नहीं होगा सर्वाहारी। स्तनधारी, ठीक है, स्तनधारी और सरीसृप। देखिए स्तनधारी भी यहाँ पे सारे नहीं है, ठीक है, स्तनधारी भी नहीं हो जाएगा, सरीसृप हो जाएगा, ठीक है, सभी रेंगने वाले हैं यहाँ पे, सांप, छिपकली, मगरमच्छ, ये सभी क्या है, रेंगते हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर है सरीसृप हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, नीचे तीन शब्द दिए गए हैं जिनमें परस्पर कोई संबंध है, वही संबंध नीचे दिए गए चार विकल्पों में से किसी एक में है। वह विकल्प ज्ञात कीजिए जिसमें वही संबंध हो जो नीचे दिए गए तीनों शब्दों में। देखिए राजा है, रानी है, महल है, तो महल के अंदर राजा और रानी एक साथ रहते हैं, जाहिर सी बात है, राजा और रानी महल के अंदर रहते हैं। शेर शेरनी गुफा, अभी तो ये आंसर सही लग रहा है, गुफा के अंदर शेर और शेरनी रहते हैं। आगे बढ़ते हैं, कबूतर चिड़िया औषधालय, कहीं कोई लिंक नहीं है इसमें, औषधालय में कबूतर और चिड़िया नहीं रहते हैं, ठीक है। बकरा और बकरी किला में कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। भौरा मकड़ी एक साथ जाल में नहीं रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है ये हो जाएगा शेर और शेरनी क्या हो जाएगा, गुफा में एक साथ रहते हैं, जिस तरह राजा और रानी महल में रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चिन्ह, ठीक है, के बाईं एवं दाईं ओर दो दो शब्द दिए गए हैं, दोनों ओर के शब्दों में एक एक शब्द लुप्त है, ठीक है, उन्हें ए और बी के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। तो कुल मिला के क्वेश्चन यही है कि ए और बी के जगह पर क्या आएगा, ठीक है, आपको उस सही विकल्प को ज्ञात करना है, ठीक है। भद्दा लिखा हुआ है, देखिए ए है, ए के जगह पे भद्दा, और शांति के जगह पे आपको बी चाहिए, तो दोनों में आपको वैसा ही संबंध खोजना होगा, ठीक है। देखिए भद्दा, भद्दा का विपरीत पहला ऑप्शन को देखते हैं अगर हम लोग, तो भद्दा का विपरीत सुंदर होता है, तो ठीक है, भद्दा का विपरीत सुंदर होता है। उसी तरह शांति का विपरीत युद्ध होता है, तो अभी तो ये ऑप्शन सही लग रहा है, देखते हैं इससे और कुछ क्लोज ऑप्शन मिलता है क्या, नहीं तो यही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। दूसरा देखते हैं मित्रता, देखिए भद्दा और मित्रता का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। शांति और शोर ठीक है, लेकिन भद्दा और मित्रता का कोई लेना देना नहीं है। देखिए भद्दा से ईमानदारी का भी कोई लेना देना नहीं है, भद्दा से संस्था का भी कोई लेना देना नहीं है। तो भद्दा, देखिए तो सुंदर का विपरीत क्या हो जाएगा भद्दा, और शांति का विपरीत क्या हो जाएगा युद्ध। यहाँ पे ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब संबंध कितने प्रकार के क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है, ये आपको ऐसे जानना चाहिए, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका पढ़ने के लिए। थोड़ा सा मैं एक आध दो बता देता हूँ। जैसे आस्तिक नास्तिक विपरीत होता है, आयात निर्यात विपरीत होता है, सजीव निर्जीव विपरीत होता है, जय पराजय विपरीत होता है, समानार्थक, ठीक है, अभिमान घमंड एक जैसे वर्ड है, अपराध पाप दोनों एक जैसे वर्ड है, काफी अधिक दोनों एक जैसे वर्ड है, अवस्था आयु एक जैसे वर्ड है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे तरह तरह का दिया हुआ है। अब जैसे मान लीजिए आपको एक क्वेश्चन आया, ये संबंध आपको पता होना चाहिए, नहीं तो एग्जाम में आप गलत हो जाएंगे। देखिए ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन आपको मान लीजिए दिया गया अमेरिका, ठीक है, कांग्रेस, मान लीजिए ये कांग्रेस ये आपके सामने आया, बगल में इस तरह से चार डॉट, और फिर आया भारत, फिर आया यहाँ पे वाट। तो अब आपको लग रहा होगा यहाँ पे क्या आएगा। अब आपको दिमाग में जाएगा कि अच्छा अमेरिका में कांग्रेस की पार्टी होगी, कांग्रेस की सरकार होगी, तो भारत में बीजेपी की है, तो भाजपा आंसर मार दीजिएगा, हो जाएगा <laughs> गलत। हालांकि भाजपा ऑप्शन में आएगा ही नहीं, ऐसे ही बता रहे थे, ठीक है। तो अमेरिका का जो संसद है ना उसको कांग्रेस कहा जाता है, ठीक है। उसी तरह से भारत में क्या कहा जाता है, जहाँ पर हमारे सांसद जो चुन के जाते हैं, जो हमारे प्रतिनिधि चुन कर जाते हैं, वो कहाँ रहते हैं, वो संसद में रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, संसद हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दिया हुआ भी होगा कुछ का, जैसे देखिए यहाँ पे देश और संसद में कुछ का दिया हुआ है। भारत का संसद अफगानिस्तान में सोरा बोलते हैं, जापान में डाइट बोलते हैं, ईरान में मजलिस बोलते हैं, ठीक है। तो ये जानकारी आपके पास रहेगा तो आप सवाल बना लेंगे, नहीं तो आप सवाल नहीं बना पाएंगे, ठीक है। कुछ कुछ यहाँ पर फेमस दिया हुआ है, ये जरूर पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है जो पिछले एग्जाम में आए हुए हैं, ये वही है ज़्यादातर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, खास करके जैसे बुकर पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ग्रैमी पुरस्कार संगीत में दिया जाता है, ऑस्कर फिल्म के लिए जाता है, ये तीन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। खेल और ट्रॉफी भी याद रखिएगा, cricket, Duleep trophy, football, Durand cup exam में बहुत बार आ चुका है, डुरंड कप किस खेल से संबंधित है, ठीक है। गोल्फ, राइडर, हॉकी, ध्यानचंद, ठीक है, मेजर ध्यानचंद, भूल नहीं सकते हैं उन्हें तो हम लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए अब क्वेश्चन देखते हैं बारी बारी से हम लोग, ठीक है। जिस प्रकार सैनिक का संबंध सेना से है उसी प्रकार खिलाड़ी का संबंध किससे होगा, ठीक है। अब देखिए सैनिक और सेना में क्या संबंध होता है। सैनिक जो होता है सेना का भाग होता है, सेना का पार्ट होता है, ठीक है। सेना में बहुत कुछ होता है लेकिन उसमें सैनिक भी एक सदस्य के रूप में होता है, अर्थात एक भाग होता है। तो खिलाड़ी क्या होता है, खिलाड़ी टूर्नामेंट का भाग होता है क्या, खेलकूद का भाग होता है, कप्तान का भाग होता है? नहीं, खिलाड़ी एक टीम का भाग होता है, ठीक है। खिलाड़ी किसका भाग होगा यहाँ पे, जो बेस्ट आंसर है, खिलाड़ी जो है टीम का भाग होता है, खेल नहीं होगा, ठीक है। सैनिक के बगल में अगर युद्ध रहता, यहाँ पे खेल भी एक क्लोज ऑप्शन लग रहा है, अगर यहाँ पे सैनिक के बगल में युद्ध रहता, सैनिक क्या करते हैं, युद्ध करते हैं, तो उसी तरह खिलाड़ी क्या करते हैं, खेलते हैं, ठीक है। तो तब वहाँ पर खेल आंसर होता। तो इस तरह से हमें क्लोज ऑप्शन को चेक करना है, यही यहाँ पर हमें ध्यान देना होता है कि कौन सा ऑप्शन ज़्यादा क्लोज है, नहीं तो आपको सारा आंसर लगेगा कि सारा तो सही ही लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ज़्यादा क्लोज ऑप्शन है वो यहाँ पे टीम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गाय का दूध से वही संबंध है जो वृक्ष का डैश से है, ठीक है। देखिए सारे एग्जाम प्रीवियस, सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, ठीक है, वही एग्जाम्पल है और बुक के एग्जाम्पल है। नॉर्मली मैं अरिहंत के पब्लिकेशन की बुक से एग्जाम्पल लेता हूँ, बहुत ही अच्छी किताब है। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास reasoning की कोई एक किताब हो तो अरिहंत का किताब रखिए, बहुत अच्छी किताब है, ठीक है। लेकिन उसमें बहुत संसार दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा reasoning पढ़ना हो, क्योंकि मुझे पढ़ाना रहता है इसलिए मैंने किताब लिया हुआ है बहुत पहले से, शायद मेरे पास 2017 या 18 से किताब है जहाँ तक मुझे याद है, 18 या 19 में लिया था, ध्यान 18 तक का तो क्वेश्चन है, तो शायद 18 में ही लिया था मैंने लास्ट, ठीक है। तो अरिहंत की किताब आप ले सकते हैं अगर आपको लेना हो। और चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो क्वेश्चन में थे हम लोग, गाय का दूध से वही संबंध है जो वृक्ष का डैश से है, ठीक है। तो गाय का दूध से, तो गाय क्या होता है, दूध देती है, ठीक है। वृक्ष क्या देगी, वृक्ष तना देगी क्या, वृक्ष का तना भाग होता है, तना देती नहीं है वो, ठीक है। फल देगी, ठीक है, लकड़ी देगी, ये भी ठीक है, छाया भी देगी, ये तीनों चीज़ देगी। लेकिन अगर आप क्लोज ऑप्शन पे जाएंगे तो देखिए गाय का दूध से क्या संबंध है, तो गाय का दूध जो होता है वो हमारे लिए एक तो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, दूसरा उसको हम लोग खाने पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। उसी तरह वृक्ष का जो फल है इसको भी हम लोग खाने पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर जो फल है ये ज़्यादा सही ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा फल। नेक्स्ट क्या है हमारा, खरगोश जैसे बिल से संबंधित है उसी रूप में पागल संबंधित। देखिए खरगोश बिल में रहता है, पागल पागल खाने में रहेगा, ये तो बहुत आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए पृथ्वी ग्रह चांद, देखिए पृथ्वी एक ग्रह है, चांद क्या होता है, उपग्रह होता है। डी ऑप्शन मार दीजिए, ठीक है।
एसएससी सीजीएल 2016 का क्वेश्चन है। पकाना ब्रेड, फिर वाट दही। देखिए पका करके हम लोग ब्रेड बनाते हैं, तो उसी तरह दही कैसे बनाते हैं हम लोग? दही दोस्तों हम लोग दूध को, दूध में जो किण्वन की क्रिया होती है, ठीक है, किण्वन की क्रिया से दही बनता है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा हमारा किण्वन हो जाएगा, ठीक है, वाष्पीकरण नहीं होगा, थक्का नहीं होगा, पिघलना नहीं होगा, ठीक है। अगर दही पहले रहता, ठीक है, तो फिर दही पिघलता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, पका रहे हैं हम लोग, पका के हम लोग ब्रेड बना रहे हैं, तो उसी प्रकार किण्वन से हम लोग दही बना रहे हैं। लॉजिक आपको हमेशा एकदम सही पकड़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रंग लाल है, रंग क्या है यहाँ पे, लाल है। भाषा, देखिए जिस प्रकार रंग लाल एक रंग होता है, भाषा क्या है यहाँ पे, पढ़ना भाषा नहीं है, लिखना भाषा नहीं है, बोलना भाषा नहीं है, अंग्रेजी एक भाषा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कोंकणी, गोवा, डोगरी। अब देखिए ये भी आपके नॉलेज पे हो गया, ठीक है। कोंकणी गोवा में बोली जाती है, डोगरी अगर आपने डोगरी समुदाय हिस्ट्री पढ़ा होगा तो या, याद होगा, राजा डोगरी, डोगरी राजा कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ है, जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। डोगरी समुदाय कहाँ पे है, और डोगरी वहाँ पे भाषा भी बोली जाती है जम्मू एंड कश्मीर में। ग्रीष्मकाल में गर्मी, शीतकाल में ठंड होगा, ये तो बहुत आसान है। ग्रीष्मकाल में गर्मी, शीतकाल में ठंड। आगे बढ़ते हैं। कली फूल, ठीक है, कली बड़ी होकर क्या होती है, फूल बन जाती है, ठीक है, कुछ और मतलब मत निकालिए, ठीक है। कली फूल बन जा रही है, तो उसके बाद मिट्टी क्या होगा, कीचड़, नदी, हिमनदी, पृष्ठ, किताब, पौधा, पेड़, चिड़िया, पेड़। देखिए चिड़िया पेड़ का तो कोई लॉजिक ही नहीं है। मिट्टी कीचड़ बनता है, ऐसा कुछ नहीं है। नदी हिमनदी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। पृष्ठ किताब ये भी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। पृष्ठ कभी भी आगे बढ़ के किताब नहीं बनता है, किताब का पृष्ठ जो होता है एक भाग है, ठीक है। लेकिन पौधा और पेड़ अगर आप देखिएगा, देखिए पौधा का मतलब क्या होता है, देखिए पौधा का मतलब होता है, देखिए जब हम लोग छोटा सा कोई भी एक पौधा लेते हैं जिसको हम लोग लगाते हैं कभी भी गुलदस्ता वगैरह कहीं भी, तो उसको हम लोग पौधा बोलते हैं, ठीक है। और पेड़ हम लोग तब बोलते हैं जब कोई बहुत विशाल पौधा हो जाता है तो उसको हम लोग पेड़ बोलते हैं या वृक्ष बोलते हैं, वृक्ष या पेड़। नॉर्मली आप कॉमन टंग में सुने होंगे इस तरह से, आम बोलचाल की भाषा में, बहुत बड़ा पेड़ है, बहुत बड़ा पौधा नहीं बोलते होंगे आप, बहुत बड़ा पेड़ है बोलते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली हम लोग बड़ा को किससे डिनोट करते हैं, पेड़ से। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो क्या सही हो जाएगा, पौधा पेड़। जिस तरह कली धीरे धीरे जैसे ही बड़ा होगा फूल बनेगा, उसी तरह पौधा जैसे जैसे बड़ा होगा पेड़ बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रेस्तरा मेन्यू, ठीक है, रेस्तरां मेन्यू। रेस्तरा मतलब रेस्ट्रो होता है, जो आमतौर पर हम आजकल रेस्ट्रो रेस्ट्रो बोलते हैं, उसी को रेस्तरा बोला जाता है। तो रेस्तरा में क्या होता है, मेन्यू मिलता है। हम लोग जैसे ही जाते हैं वेटर तुरंत मेन्यू ला के दे देता है, खाइए सर क्या खाइएगा और पैसा दे के जाइए।
उसी तरह देख लेते हैं यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या है। पुस्तक विश्वकोश कोई मतलब नहीं है, कॉलेज लेखा कोई मतलब नहीं है, जर्नल समाचार पत्र कोई मतलब नहीं है, पुस्तकालय में पुस्तक सूची यही सही हो जाएगा, ठीक है। जिस तरह रेस्टोरेंट में हमें एक मेन्यू रहता है, खाना क्या खाएंगे हम लोग को ये डिसाइड करने के लिए, उसी तरह पुस्तकालय में एक पुस्तक सूची रहता है, आपको क्या पढ़ना है आप उसमें से देख करके अपने खोज करके पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए खरगोश, चूहा, बकरी, ठीक है, खरगोश, चूहा, बकरी, मांसाहारी, शाकाहारी, अंडज, गाय। देखिए गाय से तो कोई नहीं, एक सेकेंड, खरगोश क्या है? शाकाहारी है। चूहा क्या है? चूहा भी हमारा शाकाहारी होता है। बकरी क्या होता है? बकरी भी हमारा शाकाहारी होता है। तो यहाँ पर देखिए पहला बात तो यहाँ पे मांसाहारी हमारा आंसर नहीं होगा, ये हो गया पहला बात। अब देखिए इसके बाद क्या होगा, और क्वेश्चन में जरा सा पढ़ लेते हैं क्या बोला गया है। शाकाहारी और गाय दोनों ही आंसर, अंडज तो नहीं होगा, ठीक है, बकरी क्योंकि अंडा नहीं देती है। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन। पहले निम्नलिखित प्रश्नों में तीन शब्द दिए गए जिनमें कुछ सामान्य विशेषता, इन शब्दों के नीचे उत्तर विकल्प दिए गए जिनमें से किसी एक में वह समान विशेषता। देखिए क्वेश्चन यह बोल रहा है क्योंकि ये तीनों शाकाहारी है तो शाकाहारी आंसर यहाँ पे हो सकता था, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि जो तीन दिए गए हैं ना, चौथे में भी वही होना चाहिए, ठीक है, चौथे से भी हमारा वही रिश्ता होना चाहिए। देखिए खरगोश भी शाकाहारी, चूहा भी शाकाहारी, बकरी भी शाकाहारी, उसी तरह हमारा गाय भी शाकाहारी, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा गाय, ठीक है, शाकाहारी आंसर नहीं होगा, ठीक है। अगर ये बोलता कि ये तीनों विश-, ये तीनों एक किस्में विशेषता में पाए जाते हैं तो शाकाहारी विशेषता में पाए जाते हैं, तब हमारा आंसर शाकाहारी हो जाता। लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि तीन के साथ चौथे में भी वही विशेषता होनी चाहिए वो, ठीक है, एक समान विशेषता, तो यहाँ पे गाय हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 120 नंबर क्वेश्चन में भी वही बोल रहा है, घोंसला गुफा बिल, ठीक है। अब देखिए घोंसला गुफा बिल का जानवर के साथ कोई लेना देना नहीं, कुत्ता के साथ कोई लेना देना नहीं है, निवास स्थान ठीक है, अस्तबल भी ठीक है। अब देखिए ये दोनों यहाँ पर ठीक है, लेकिन क्लोज ऑप्शन कौन सा है वो देखते हैं। घोंसला में कौन रहता है, हम लोग चिड़िया रहती है, ठीक है। गुफा में कौन रहता है, शेर, जानवर, कोई भी जानवर रहता है। बिल में क्या रहता है, चूहा वगैरह, वो भी जानवर ही है, ठीक है। तो कुल मिला, और निवास स्थान में कौन रहता है, इंसान रहता है, ठीक है। और अस्तबल में कौन रहता है, घोड़ा रहता है, जो कि एक जानवर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो तीनों क्वेश्चन में है ये तीनों जानवर के रहने के स्थान है, तो चौथा जो अस्तबल है वो भी जानवर के रहने का स्थान है, अर्थात यहाँ पर आंसर अस्तबल हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए अब क्वेश्चन क्या है, सैलो प्रोफाउंड साइनोनिम, ठीक है, देखिए अब ये भी आपका इंग्लिश इंग्लिश टेस्ट करेगा। इंग्लिश आपकी थोड़ी सी ठीक है, मेरी भी ज़्यादा ठीक नहीं है, थोड़ा बहुत ठीक है मेरा भी, ठीक है। साइनो एंटो तो आप लोग काफ़ी सुने होंगे, ठीक है। जैसे सैलो का मतलब क्या होता है, देखिए इसका मतलब कम होता है, आप लोग लिरिक्स सुनते होंगे, सैलो लिरिक्स है, ठीक है, अर्थात कम लिरिक्स है, लो लिरिक्स है, लो टोन लिरिक्स है, ठीक है। इसका मतलब हल्का होता है, सैलो का मतलब हल्का होता है। प्रोफाउंड का मतलब भारी होता है, मतलब कि गाढ़ा होता है, ठीक है। फिर साइनोनिम एंटोनिम, जिस तरह ये दोनों एक दूसरे का अपोजिट है, उसी तरह साइनो एंटो एक दूसरे का अपोजिट होता है, तो डी आंसर हो जाएगा यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। डॉग है, केनाल है, बी है। देखिए केनाल का मतलब कुत्ता का घर होता है, ठीक है। कुत्ता का घर को हम लोग केनाल कहते हैं, कुत्ता घर जो होता है उसी को हम लोग केनाल कहते हैं। देखे होंगे आप लोग बड़े बड़े लोगों के घर में ऐसे बना रहता है एक तो रहने के लिए कुत्ता का घर अलग से, ठीक है। तो वो क्या होता है, केनाल उसी को बोलते हैं। बी मक्खी, तो मक्खी कहाँ रहती है, मक्खी छत्ते में रहती है। अब लेकिन छत्ता का इंग्लिश आपको नहीं पता है तो ये सवाल आपसे नहीं बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट, तो आप क्या कर सकते हैं, जब आपको पता ना रहे आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, जो जो आपको पता हो। देखिए नेक्स्ट तो नहीं होगा, बार्न नहीं होता है, होल मतलब छेद होता है, वहाँ भी नहीं होगा, तो एक ही बचा हाइव, ठीक है। हाइव का मतलब क्या होता है, छत्ता होता है। तो जब भी आप कभी फंस जाइएगा तो क्या कर सकते हैं आप, वहाँ पर आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर पाएँ, अगर आप तीन या फिर दो बच गया तो उसमें से कुछ ऑप्शन टिक कर सकते हैं आप रिस्क लेने के लिए, नहीं तो आप तीन अगर बाहर हो गया तब तो बहुत अच्छा है, या फिर आप पर नॉलेज है आपको तो भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, अब देखिए एग्जाम में ए नंबर हाइव मार दीजिएगा ना तो गलत हो जाएगा। देखिए ये ऑप्शन दिया हुआ है और नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, ये बी ऑप्शन जो है ना इसमें ए दिया हुआ है, ठीक है। एग्जाम में कभी कभार ऐसा आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये है, यहाँ आंसर ना होकर के यहाँ पे माराएगा, ये ये आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक है। बी नंबर में हमारा ए लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नीचे दो शब्द दिए गए हैं जो कि आपस में किसी प्रकार संबंधित है, ठीक उसी प्रकार का संबंध नीचे दिए गए विकल्पों में से किसी एक से है, ठीक है, वही मतलब है। क्रिकेट गेम, क्रिकेट क्या है, खेल है, गेम है। बुक पढ़ा जाता है, किंग राज करते हैं, hindi एक लैंग्वेज। जिस प्रकार क्रिकेट एक खेल है, देखिए उसी तो प्रकार hindi एक भाषा है, तो यहाँ पर ये सही हो जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली दोनों अलग-अलग बातें हैं यहाँ पे, यहाँ के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। जिस प्रकार क्रिकेट एक खेल है उसी प्रकार hindi भी एक भाषा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए वाट के स्थान पर क्या आएगा यही पूछ रहा है सीरीज में, ज़्यादा कुछ पढ़ने का जरूरत है नहीं। देखिए एफ आई टी है, फिर एफ ई ए टी है, फिर एस आई टी है, फिर एस ई ए टी है, फिर बी आई डी है। तो आपको दिखा कि नहीं दिखा पता नहीं, दिखा देते हैं आपको यहाँ पे कहानी क्या चल रहा है, ठीक है।
देखिए एफ ई ए टी लिखा हुआ है। फिर क्या है, एस आई टी है, एस आई टी को क्या किया गया है, एस ई ए टी लिखा हुआ है। अर्थात बीच से आई को उड़ा करके क्या किया गया है, आई के जगह पे ई ए डाला गया है। यहाँ भी आई के जगह पे ई ए डाला गया है। तो हम लोग भी बिड में क्या करेंगे, आई के जगह पे ई ए डाल देंगे। बिड में क्या करेंगे, आई के जगह पे ई ए डाल देंगे, तो बी ई ए डी हो जाएगा, डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा नेक्स्ट हमारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नीचे शब्दों के कुछ युग्म दिए गए हैं, इसमें अंत वाला युग्म अपूर्ण है। ठीक है, यहाँ वाट के जगह पे क्या आएगा, फिर से वही बोल रहा है। देखिए पुलिसमैन है, पुलिसमैन को आइस लिखा है, फिर फिर पेनीलेस है जिसको नील लिखा है, फिर कॉन्सोनेंट है उसको क्या लिखा जाएगा। ठीक है, अब देखिए पुलिसमैन में आइस लिखा हुआ है, देखिए बीच में आपको अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे आपको आइस दिखेगा, आई सी जो बीच में है। फिर यहाँ पे पेनीलेस में क्या है, नील है, देखिए ये आपको बीच में नील दिखाई देगा। उसी तरह आपको यहाँ पर देखना है बीच में क्या है, तो आपको एस ओ एन दिखाई देगा, सन, बस यही मार दीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वैसे भी तीन तीन के गैप पे भी है सारा, अगर आप तीन तीन के गैप पे भी देखेंगे, पी ओ एल है, देखिए पुलिसमैन भी कुछ इस तरह से लिखा गया है, P O L I C E M O N, ये आइस लिया गया है। इसका देखिएगा तो पेन, फिर उसके बाद एन आई एल ये लिया गया है, फिर ई डबल एस। तो उसी तरह से कॉन्सोनेंट में C O N S O N A N T, तो क्योंकि बीच वाला लिया गया तो यहाँ भी बीच वाला लेंगे, ऐसे भी देख सकते थे। आगे बढ़ते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।